MUSLIM LEAUGE. MUSLIM LEAUGE की स्थापना दोस्तों ये भारतीय इतिहास के अंदर एक बहुत दर्दनाक घटना थी, क्योंकि यहीं से देश के टुकड़े होने शुरू हो गए थे। क्योंकि यहाँ दो तीन चीजें बड़ी अहम मानी जाती हैं कि MUSLIM LEAUGE की स्थापना क्यों की गई। दोस्तों आपको ध्यान है अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई तो हम लोग असफल तो हो गए थे, लेकिन यहाँ हमें जो सबसे खास बात हमें मिली थी वो भारतीयों के लिए थी हिंदू मुस्लिम एकता। ये, ये भारतीयों ने बहुत जबरदस्त कमाई थी, क्योंकि मोहम्मद गोरी के आक्रमणों से लेकर के, चाहे आपके देश के अंदर मोहम्मद गोरी के आक्रमण हो, चाहे तैमूर के आक्रमण हो, चाहे नादिर शाह के आक्रमण हो, चाहे फिर दूसरे खिलजी जैसे लोगों के अटैक हो, या फिर औरंगजेब जैसे लोगों के अत्याचार हो, इनसे जो हिंदू मुस्लिमों के अंदर जो दूरियां बढ़ी थी वो दूरी समाप्त हुई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। हिंदू और मुसलमानों ने कंधे से कंधा मिलाकर के एक दूसरे का साथ दिया और भाईचारा दोबारा से कायम हुआ। लेकिन अंग्रेज घबराए हुए थे, उनको जीत तो मिली थी लेकिन सुकून नहीं मिला था। यहां उनके दिमाग में एक ही चीज थी कि हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ना है, और हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ने के लिए सबसे पहले उन्होंने कांग्रेस की स्थापना की। कांग्रेस की स्थापना जब की तो कांग्रेस अपने लिए बनाई, लेकिन जब कांग्रेस उनके हाथ से निकल गई तो उन्होंने कांग्रेस को हिंदुओं की संस्था बोलना शुरू किया। ये थोड़ा सा बैकअप ले रहा हूं मैं आपको इसका, ताकि आप लोगों को मामला समझ आए। अठारह सौ पचासी में जब उसने कांग्रेस को स्थापना की तो उसके ठीक दो साल के बाद ही अठारह सौ सतासी में ही उसने कांग्रेस को हिंदुओं की संस्था बोलना शुरू कर दिया। और जब हिंदुओं की संस्था बोलना शुरू किया तो कहीं ना कहीं वो कहना चाहते थे कि कांग्रेस तो हिंदुओं की है। और एक स्ट्रेटजी, एक चाल और चली अंग्रेजों ने अठारह सौ पचासी से लेकर के उन्नीस सौ पांच तक, कितने साल? बीस साल। बीस साल अंग्रेजों ने <clears throat> हिंदुओं को सपोर्ट किया और मुसलमानों को इग्नोर करना शुरू किया। और बीस साल तक जब हिंदुओं को सपोर्ट किया और मुसलमानों को कहीं ना कहीं बायकाट किया, तो वहां हिंदू और मुस्लिमों में थोड़ी सी कटुता पैदा हुई। क्योंकि आप सब जानते हैं अगर क्लास में <clears throat> दो स्टूडेंट एक जैसे हों और टीचर एक का पक्ष लेगा तो दोनों स्टूडेंटों में ईर्ष्या पैदा हो जाएगी। तो यहाँ बीस साल तक उन्होंने भारतीयों के अंदर हिंदुओं को सपोर्ट किया, मुसलमानों को कमजोर किया। इससे मुसलमान हिंदुओं से नफरत करने लगे और उन्नीस सौ पांच तक ये नफरत बढ़ती गई। जब उन्नीस सौ छह में सारे के सारे मुसलमानों को ढाका में इकट्ठा करके अंग्रेजों ने पूछा कि आप लोगों को डेवलपमेंट चाहिए, मुसलमानों ने कहा कि बिल्कुल चाहिए। तो अंग्रेजों ने पूछा कि आपका डेवलपमेंट इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हिंदुओं का क्यों हो रहा है, क्योंकि उनके पास कांग्रेस है। अगर आप लोगों को डेवलपमेंट चाहिए तो आप लोगों की भी एक संस्था होनी चाहिए, आप लोग अपनी कोई संस्था बनाओ।
और यहीं से MUSLIM LEAUGE की नींव रख दी गई, क्योंकि मुसलमानों को भी लगता था कि अगर हिंदुओं की संस्था कांग्रेस उनका डेवलपमेंट करवा रही है तो हमारे पास भी MUSLIM LEAUGE होनी चाहिए। ये एक बहुत बड़ी पॉलिटिक्स थी, <clears throat> एक बहुत बड़ी गुगली थी जो अंग्रेजों ने फेंकी थी और जिसमें भारतीय मुस्लिम समुदाय फंस गया और यहीं से भारत के टुकड़े होने की शुरुआत हो चुकी थी। यहां से पाकिस्तान के विभाजन की, पाकिस्तान के जन्म की और भारत के विभाजन की नींव की पहली ईंट रख दी गई थी, ये लोगों का मानना है। अच्छा, कई बार यहां क्वेश्चन आता है कि अगर ये क्वेश्चन आए कि MUSLIM LEAUGE की स्थापना किसने की, तो ज्यादातर पहले ऑप्शन में आपको मिलेगा मोहम्मद अली जिन्ना, लेकिन दोस्तों ये गलत होगा, क्योंकि ये कहा जाता है कि जब MUSLIM LEAUGE की स्थापना हुई तो जिन्ना ही पहला व्यक्ति था मुसलमानों में जिसने कहा था कि MUSLIM LEAUGE गलत बनी है, ये ऐसी संस्था बनी है जो देश के टुकड़े करवा देगी। वो उस समय मोहम्मद अली जिन्ना MUSLIM LEAUGE के विपक्ष में था और कांग्रेस के अंदर वो सेक्रेटरी के पद पर था। मोहम्मद अली जिन्ना उस समय कांग्रेस में सचिव के पद पर था और उस, हालांकि वो बाद में रीजन रहे कि गांधी नेहरू से उसके मतभेद हुए, वो MUSLIM LEAUGE में गया, कांग्रेस छोड़ी, MUSLIM LEAUGE में बना गया और बाद में भारत का विभाजन करने में सबसे बड़ा रोल पाकिस्तान के बनवाने में और देश का टुकड़े करने में जिन्ना का ही रहा। ये इसकी दूसरी भी सच्चाई है। अब यहां देखेंगे कि MUSLIM LEAUGE की स्थापना के लिए क्या-क्या रणनीतियां यहां बनाई गई थी। इसके लिए आपको तीन डेट याद रखनी पड़ेंगी, 1906, 1907 और 1908। 1906 में MUSLIM LEAUGE की स्थापना हुई, 1906 में MUSLIM LEAUGE की स्थापना हुई, 1907 में MUSLIM LEAUGE का संविधान बना और 1908 में MUSLIM LEAUGE की पहली बैठक हुई। ये चीज। अच्छा, स्था-, MUSLIM LEAUGE की स्थापना कहां पर हुई? ढाका के अंदर हुई। संविधान कहां पर बनाया गया? कराची में बनाया गया। और पहली बैठक कहां पर हुई? अमृतसर के अंदर हुई। ये तीन चीज और ध्यान रखनी है। 6 में MUSLIM LEAUGE की स्थापना हुई ढाका में, 7 में इसका संविधान बनाया कराची में और 8 में इसकी पहली बैठक हुई अमृतसर के अंदर। अच्छा, दूसरी चीज, जो ढाका के अंदर पहले सबसे पहले बैठक हुई थी वो बैठक 30 दिसंबर 1906 को की गई थी। ढाका में जो पहली बैठक हुई थी वो 30 दिसंबर 1906 को हुई थी और यहां किसके निमंत्रण पर हुई थी? नवाब सलीमुल्लाह खान। नवाब सलीम उल्लाह खान के बुलाने पर हुई थी, इसकी अध्यक्षता में हुई थी। और यहाँ पे संस्थापक के रूप में एक व्यक्ति और था MUSLIM LEAUGE के, आगा खान, सर आगा खान भी इसका संस्थापक माना जाता है। नवाब सलीमुल्लाह खान और सर आगा खान ने MUSLIM LEAUGE की यहाँ पर स्थापना की थी। ये दो दो चीजें याद रखनी पड़ेंगी। और पहला अध्यक्ष यहाँ अमृतसर की बैठक के अंदर MUSLIM LEAUGE का जो बना वो भी आगा खान ही था। MUSLIM LEAUGE का पहला अध्यक्ष अमृतसर मीटिंग के अंदर जो फर्स्ट चेयरमैन बना वो भी सर आगा खान ही बना था। एक ये चीज आपको यहाँ पर याद।